अब दिल्ली में सरकार का मतलब LG यहां भारत की संसद ने GNCTD Amendment Bill 2021 को मंजूरी दे दी है आज इस वीडियो के मध्यम से मैं बताने जा रहा हूँ कि आखिर इस बिल का तमाम विपक्ष खास कर आम आदमी पाटी ने क्यों इतना बिरुद किया है और क्यों कह रहा है कि इस बिल के पास होने से जो संधवाद है फेडरलिजम है वो प्रभावित होगी राष्टिय राजधानी राजच्छेत्रशाशन संसुधन विध्यक 21 गौर्मेंट ओफ नेशनल कैपिटल टेरिटोरी अफ डेली अमेंडमेंट बिल 2021 यानि सौट में इसको आप कह सकते हैं इस बिल का नाम है जी एन सी टी डी बिल लोग सभाने इसको 22 तीन को पास कर दिया और राजधाने 24 मार्च को पास कर दिया और अब यह बिल संसत से पास होने के बाद राष्ट्रपती के पास जाएगा मनजूरी के लिए और राष्ट्रपती की मनजूरी मिलते ही यह विध्ययक एक्ट बन जाएगा कानून बन जाएगा और लागू हो सकेगा लेकिन क्या ऐसे प्रावधान है विध्यक में जिसका इतना बिरोध संसत में हुआ सरकार का अर्थ उपराजपाल सबसे बड़ी बात है इस बिल का नंबर वन पॉइंट गौवर्मेंट मतलब लेफ्टिनेंट गवर्नर यह इस पेसल प्रावधान इस बिल में किया गया है गौवर्मेंट मेंज लेफ्टिनेंट गवर्नर सरकार का अर्थ उपराजपाल विधान सबाद द्वारा किसका कौन सी विधान सबाद द्वारा बनाए जाने वाले किसी भी कानून में जहां पर भी गौवर्मेंट हो उसका मतलब उपराजपाल ही होगा यह अस प्रावधा लाए गया है उप राजपाल का जो विवेका धीन सक्ति है डिस्क्रिशनरी पावर है उसमें विस्तार किया गया है यह विध्यक राजपाल को उन मामलों में भी विवेका धीन सक्तियां प्रदान करता है जहां कानून बनाने का अधिकार दिल्ली विधान सभा को दिया गया है उप राजपाल से बीमर्स कंसल्टेशन या विधियक सुनिश्चित करता है कि मंत्री परिशद अथवा दिल्ली मंत्री मंडल दोरा लिये गए किसी भी रिर्णय को लागू करने से पुर्व उप राजपाल को अपनी राय देने हेतु उप युक्त औसर प्रदान किया जाएगा ऐसा पहले नहीं था पहले दिल्ली की सरकार लागू कर देते थी तब उसे उपराजपाल के पास भेजा जाता था एक तरह से पोस्ट माटम अब क्या होगा कि कि किसी भी निर्णय को लागू करने के पहले उसे LG के पास भेजा जाएगा उनकी राय लिया जाएगा यह असपष्ट प्रावधान इस बिल में किया गया है जो administrative decision है प्रसासनिक निर्णय है इसके संदर्व में दिल्ली विधान सभा राजधानी के दैनिक प्रसासन के मामलों पर विचार करने अत्वा प्रसासनिक निर्णयों के समंध में स्वैम को सक्षम करने के लिए कोई न दूसरी बात दिल्ली विधान सभा से जो भी बिल पास होगा उस पर LG की reserve कर सकता है LG भारत के राष्टपती के विचारार्थ अगर ऐसा कोई विधेयक दिल्ली की विधान सभा पास करती हो जिससे दिल्ली हाई कोट की सकतियां कम हो रही हो ए प्रावधान पहले से भी था इस बर लाए गया है इसको प्रेशिडेंट यह कहे कि इसको रिजर्ब कर दिजिए लजी को उसको रिजर्ब कर देगा राष्टपती के विचारार्थ डिलिंग विध सैलरी जिलावेस ऑपी स्पीकर डिप्टी स्पीकर और मेंबर्स अगर इसका पुनर्न निधारन हो यह भी राष्टपती के रिजर्ब कर सकते हैं ऐसे बिलको रिलेटिंग टू ओफिस्यल लैंवेज अफ एसेमली और दे एंसीटी अव डेली एजा कोई बिल हो उसको भी एलजी असपस्ट रूप से प्रेशिडेंट के कंसिडरेशन के लिए रिजर्ब कर सकते हैं इस बिल रिक्वार्स दे एलजी बिल ओफ इंडिया के विचार के लिए रिजर्ब कर सकते हैं जिससे दिली विदहान सभा के सक्तियों के बाहर हो संसुधन की आवसक्ता क्यों यह की पॉटिंग बात है क्योंकि कहा गया है कि संसुधन होना नहीं चाहिए आम आदमी पाटी कह रहा है संरचनात्मक अस्पश्ट था इस्ट्रक्शल क्लेरिटी के लिए बिलज़ूरी था विध्या के उद्देश और कारणों के लेकर हो नहीं था इसके लिए इस बारे में भी अस्पश्टता नहीं है कि आदेश जारी करने से पुर्व किस प्रकार के प्रस्ताव अत्वा मामलों को उपराजपाल के समक्ष प्रस्तूत करने कर सकता है नाइंटीवन के अधिनियम की धारा 44 में कहा गया है कि उपराजपाल की सभ यह ऐसा हुआ तो आपको देखना हुआ दोहजार अठारा में सुप्रिम कोट का पांच नियाए धीसों का समिधान पिठी ने इंडिने किया था कि पुलिस सारवजनिक बिवस्था यानि पबलिक और और लैंड यानि भूमी के अलावा किसी भी अन्यमुद्दे पर उपरा जिपाल की सहमती की आवसकता नहीं है फिर से मैं बता रहा हूँ केवल और केवल तीन यह सुप्रिम कोट का जज्जमेंट है पुलिस पबलिक और और लैंड के अलावा किसी भी अन्यमुद्दे पर एलजी की सहमती की आवसकता नहीं है एलजी कनकरेंस इस नौट रिक्वाइड और इस अदर देन पुलिस, पबलिक और और लैंड यानि तीन ही मुद्दे पर एलजी की कनकरेंस यानि सहमती की आवसकता है बाकी पर नहीं हलाकि न्याले ने कहा था कि मंत्री परिशत के निर्णेयों के बारे में उपराजपाल को सुचित करना और शक होगा मंत्री परिशत की सलाह उपराजपाल के लिए वाद्देकारी होगी नियाले ने स्पष्ट किया था कि दिल्ली के उपरा जपाल की इस्थिती किसी अनराज के राजपाल जैसी नहीं है So LG is not equal to governor of any state बलकि वह केवल limited अर्थ में एक प्रसासक है administrator है Supreme Court ने ये भी कहा था निर्वाचिक सरकार को यह ध्यान में रखना चाहिए कि दिल्ली एक राजज नहीं है दिल्ली is not a state basically दिल्ली एक पूर्न राज नहीं है और पूर्न राज और केंडर सासित प्रदेश के बीच वाली इस्तिती है जिसकी मांग अर्विंद के जिरिवाल कर रहे हैं कि दिली को पुर्ण रुपे नराज का दर्जा दिया जाए सरवच नाले की नड़े के बाद दिली सरकार ने किसी भी नड़े के लागू होने से पुर्व उपराजपाल के पास कार्जकारी मामलों की फाइल भेजना बंद कर दिया था यही से इस बिल के लागू इस बिल को लाने की पटकथा लिखी गई थी जब सुप्रिम कोट ने कह दिया था कि केवल तीन मामलों में समती बाकी में नहीं इस निड़ने के बाद 2018 में निड़ने हुआ था दिली सरकार ने कोई भी फाइल भेजना बंद कर दिया था LG के पास दिली सरकार उपराजपाल को सभी प्रसास्री घटनाओं से अवगत तो करा रही थी किंतुया कार्ज किसी ड़णे को लागू करने अर्निस्पाइद करने के बाद किया जा रहा था ना कि उससे पुर्व यानि केवल पोष्ट माटम किया जा रहा था यदि केंद्र सरकार हालिया संसुधन को मंजुरी देती है तो निर्वाजित सरकार के लिए मंत्री मंडल के किसी भी फैसले पर कोई कारवाई करने से पुर्ग LG की सलाह लेना अवस्यक हो जाएगा और ये चुकी संसद में पास हो गया है तो अब ये लागू हो गया है नैंटीवन का एक्ट में बता दूँ जब दिल्ली सुरू सुरू में किस तरह से आया एक विधान सभा दिल्ली में है केंद्र सासित प्रदेश के रूप में दिल्ली की बरतमान इस्तिती 69 समिधान संसुधन अधिनियम 1991 का परिनाम है जिसके मध्यम से समिधान में 239 ए और 239 भी भी सामिल किया गया था राश्टिय राजधानी राजचेत्र शाषन अधिनियम गौवर्मेंट ऑफ नेशनल कैपिटल टेरिटोडी अफ डेली जी एंसी टीडी एक्ट को राश्टिय राजधानी में विधान सभा और मंत्री परिशत से सम्मंधित शमयधानिक की रूप देखा प्रस्तित यह सुरू में एक्ट पास हुआ था 1991 में जब यह दो अनुशेद लाये थे और दिल्ली में विधान सभा बनी थी और साथ में केविनेट का प्रोभीजन था और यह आपको वीडियो एंकेटी आईयस की और से प्रस्तूत किया गया कैसा लगे ल